नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एडीपी नॉलेज में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको शेयर मार्केट में 9 बजे से नौ बज के पंद्रह मिनट पर क्या क्या होता है इसके बारे में बताएंगे, अर्थात आपको pre opening session के बारे में बताएंगे। दोस्तों, शेयर मार्केट में हर दिन 9 बजे से नौ बज के पंद्रह मिनट तक प्री ओपनिंग पंद्रह मिनट का pre opening session होता है, जिसमें किसी भी शेयर की प्राइस, ओपनिंग प्राइस जो है वह डिसाइड होती है। हम इसे तीन हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला हिस्सा है ऑर्डर एंट्री सेशन। यह नौ बजे से नौ बज के सात या नौ बज के आठ मिनट तक होता है। इसमें आप कोई भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं और ऑर्डर जो है उन्हें कैंसिल भी कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा सेशन आता है ऑर्डर मैचिंग सेशन, जो नौ बज के आठ मिनट से नौ बज के बारह मिनट तक होता है। इसमें आपने जो भी ऑर्डर प्लेस किया हुआ है उसका कंफर्मेशन होता है, ऑर्डर की मैचिंग होती है और इसी के और आपके ऑर्डर के हिसाब से ही किसी भी शेयर की ओपनिंग प्राइस जो है वह डिसाइड होती है। इसके बाद तीसरा सेशन आता है नौ बज के बारह मिनट से नौ बज के पंद्रह मिनट तक। इसे हम बफर सेशन भी कहते हैं। इसमें कुछ नहीं होता है, इसमें जो भी ट्रांजिशन होता है प्री ओपनिंग रेगुलर मार्केट होता है, जिससे कुछ टेक्निकल फॉल्ट ना आ जाए उसके लिए यह बफर सेशन जो है वह होता है। दोस्तों, नौ बजे से नौ बज के पंद्रह मिनट तक अगर अपने pre opening session में ऑर्डर करना चाहते हैं तो आपकी ऑर्डर जो है वह नौ बजे से नौ बज के सात मिनट या आठ मिनट तक ही आप प्लेस कर सकते हैं। इसके बाद जो है आपका ऑर्डर जो है वह एग्जीक्यूट नहीं होगा। दोस्तों, वीडियो पूरा देखने और हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।